On Page SEO, इसको करने के लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, कैसे On Page SEO करते हैं, पेड टूल, फ्री टूल, बहुत चीज़ें मैंने बता रखी है। पर आज मैं आपको गूगल क्रोम की एक ऐसी एक्सटेंशन बताने वाला हूँ जो बिल्कुल फ्री में है। उससे आप अपनी वेबसाइट का, अपने क्लाइंट की वेबसाइट का या फिर अपने कॉम्पिटिटर की वेबसाइट का ऑन पेज चेक कर सकते हैं और जो उसने गलतियां करी है या फिर उसने जिन पॉइंट्स का ध्यान रखा है उनको फॉलो करके आप अपनी वेबसाइट को रैंक करा सकते हैं। इनिशियल स्टेज में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बाकी पेड का कभी भी कंपैरिजन नहीं कर सकते फ्री टूल से। वो कौन सी एक्सटेंशन है, उसको कैसे इंस्टॉल करना है, उसका नाम क्या है, उसको कैसे चेक करते हैं, देखते हैं, वही सारी डिटेल्स आज मैं आपको बताने वाला हूं। पर उससे पहले हमेशा की तरह मैं एक बात बोलूंगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। गूगल क्रोम की एक्सटेंशन का नाम क्या है वो थोड़ी देर में बताऊंगा, पर आप On Page SEO कैसे चेक कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूं। उसके लिए मैं अब आपको अपने Laptop की स्क्रीन पे लेके चलता हूं। यहाँ पे मैंने अपनी वेबसाइट को ओपन करा है और उसके अंदर मैंने एक पोस्ट ओपन कर ली। एक चीज़ का आपने हमेशा ध्यान रखना है, आपने पोस्ट ओपन करनी है। मोस्टली लोग क्या करेंगे, वेबसाइट ओपन कर देंगे और उसके बाद On Page SEO चेक करेंगे और उसके बाद बोलेंगे भाई जो आपने कहा वो रिजल्ट शो नहीं कर रहा। बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। अब यहाँ से मैं इस एक्सटेंशन को ओपन करूंगा और आप देखेंगे यहाँ सबसे पहले इसने मुझे डिटेल्स बता दी और जहाँ पे भी ये टिप दिखा रहा है फ्रेंड्स, वहाँ पे जैसे ही आप अपने पॉइंटर को लेके चले जाओगे वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी कि एक्चुअल में ये टिप किस चीज़ की है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे को इसने हेड का टाइटल दिखा दिया, उसके करेक्टर्स दिखा दिए, प्लस नीचे डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में कितने करेक्टर्स हैं मुझे यहाँ पे वो शो कर रहा है। उसके नीचे इसने मुझे सोशल का सेक्शन दिया है, इसको आप रीड कर सकते हैं। नीचे आपको कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। यहाँ पे टेक्निकली ये कुछ चीज़ें बता रहा है और जैसे ही मैं पॉइंटर को नीचे ले गया, इसमें एक एच टी एम एल की कोडिंग है, इमेजेस शो कर रहा है, आई फ्रेम कितने शो कर रहा है, वो सारी डिटेल्स बता रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे इसने मुझे एक वार्निंग दी है, too many H one tags four item. अगर टिप पे मैं पॉइंटर को ले गया तो इसने मुझे ये बता दिया कि जो मेरे एच वन टैग है मैंने वो ज़्यादा दे दिए, एच टू और एच थ्री को मैंने यूज़ नहीं करा। आप यही सारी चीज़ें अपने कॉम्पिटिटर की, अपने क्लाइंट की वेबसाइट में चेक करके उसका On Page SEO अच्छी तरह ठीक कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्री एक्सटेंशन है। कई कई बार हम On Page SEO करते हैं पर इन पॉइंट्स को मिस कर देते हैं और ये पोस्ट मैंने बहुत पहले लिखी थी, आप देखेंगे 2019, लगभग दो साल होने वाले हैं, तो मैं इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखूंगा। अब यहाँ पे इसने मेरे को दिखाया एच टू की इंफॉर्मेशन एम्प्टी है, एम्प्टी तो होगी क्योंकि मैंने एच टू टैग ही नहीं दिया। ठीक वैसे ही मुझे ये नीचे सारी डिटेल्स दिखा रहा है, इनको आप ध्यान से ज़रूर रीड करें। अब इसने मुझे नीचे एक वार्निंग दी है, जो मेरा एक लिंक है वो विदाउट एंकर टेक्स्ट और इमेज, मतलब इमेज या फिर एंकर टेक्स्ट के बिना मेरा एक लिंक जा चुका है। वो कौन सा लिंक है मैं उसे ज़रूर इसमें अभी फाइंड करूंगा। और यहाँ पर पॉइंटर ले जाने के बाद भी मुझे ये चीज़ कह रहा है, तो यहाँ से आपको छोटी-छोटी गलतियों का पता लग सकता है। और अब आप नीचे देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे मुझे ये सारे इंटरनल लिंक्स दिखा रहा है और यहाँ पर आप देखेंगे वो कहाँ से रिलेट कर रहे हैं और उसमें क्या-क्या टेक्स्ट दे रखे हैं, वो सारी डिटेल्स यहाँ मिलेगी। आप खुद इसको ऐसे फाइंड कर सकते हैं। मे बी आपके केस में कोई और एरर आ रहा हो, कोई और टिप बताएगा, यहाँ पे इमेजेस में सबसे ज़्यादा मुझे टिप्स मिल रही है और जितनी भी इस तरह की वार्निंग मिल रही है, टिप मिल रही है फ्रेंड्स, इसको आप इग्नोर बिल्कुल भी मत करें। हो सकता है ये इस पेज के साथ साथ आपके और भी वेब पेजेस को फाइंड कर रहा है और उसी के अंदर आपको ये सारी टिप्स बता रहा है, क्योंकि इस पेज में मैंने 25 इमेजेस ऐड नहीं करी है और इसके नीचे लिंक भी शो कर रहा होगा जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कौन सी इमेज में ये प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पर आप देखेंगे 25 इमेजेस है आउट ऑफ 32, जिसके अंदर ऑल्ट एट्रीब्यूट बिल्कुल भी नहीं है। और ठीक वैसे 30 ऐसी इमेजेस है जिसके अंदर टाइटल एट्रीब्यूट नहीं है और 28 ऐसी इमेजेस है जिसके अंदर लोडिंग एट्रीब्यूट नहीं है। तो आपने इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना है। टिप में अपने पॉइंटर को ले जाने के बाद ये चीज़ें ज़रूर पढ़े और कौन-कौन सी इमेजेस में इशू आ रहा है आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। आप देखेंगे फर्स्ट इमेज है, ना तो इसके आगे ऑल टेक्स्ट है ना ही टाइटल टेक्स्ट है। तो यहाँ से अगर मैं इसको क्लिक करूँगा तो मुझे समझ आ गया इसी इमेज जो मेरी मेन इमेज है इसी के अंदर ये इशू आ रहा है। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको नीचे और भी डिटेल्स मिलती जाएगी। यहाँ पे मैं अगर एक एक इमेज पे क्लिक करके आपको प्रूफ दिखाने लग गया तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। यहाँ से पेज को नीचे करने के बाद फ्रेंड्स सबसे लास्ट में आ रहा है प्रेजेंटेशन। मेरे इसमें आइकन मिसिंग हो रहा है और थीम का कलर मिसिंग हो रहा है और ये उसके साथ साथ मुझे टिप भी दे रहा है। मुश्किल से पाँच मिनट भी नहीं लगे होंगे और आपको इतनी सारी चीज़ें पता लग गई कि आपकी वेबसाइट के अंदर On Page SEO में क्या-क्या कमी आ चुकी है या फिर आपके क्लाइंट की वेबसाइट में क्या कमी आ चुकी है। और आप इसमें ये भी चेक कर सकते हैं कि आपके कॉम्पिटिटर ने इमेजेस के अंदर क्या ऑल्ट टेक्स्ट दे रखा है, क्या टाइटल टेक्स्ट दे रखा है, जिसकी वजह से उसकी इमेजेस भी रैंक हो रही है और उससे भी उसकी वेबसाइट में ट्रैफिक आ रहा है। ये काफ़ी ऐसे पॉइंट्स है फ्रेंड्स, आप इसको बहुत इजीली देख सकते हैं। अब मैं आपको एक और गूगल क्रोम की एक्सटेंशन बताऊंगा, वो भी बिल्कुल फ्री में, जिससे आपको ये पता लग जाएगा कि जो आपकी, आपके क्लाइंट की या फिर आपके कॉम्पिटिटर की वेबसाइट सच्ची में रिस्पॉन्सिव है या किसी भी तरह का उसमें भी कोई एरर आ रहा है। इन दोनों के नाम मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको दूसरी एक्सटेंशन भी दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ से इस एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करा और यहाँ लिखा है सिलेक्ट डिवाइस। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे अच्छी खासी लिस्ट आ चुकी है। एग्जाम्पल के लिए मैंने आईफोन 7 के ऊपर क्लिक करा और यहाँ पे मुझे एक दिखा रहा है कि मेरा जो ये वेब पेज है वो रिस्पॉन्सिव है। और अगर आप किसी और मोबाइल को भी या किसी और डिवाइस को चेक करना चाहते हैं तो बहुत ईजिली कर सकते हैं। आईपैड मिनी पोर्ट्रेट के ऊपर मैंने क्लिक करा और यहीं से मुझे कंफर्म हो गया मेरी जो वेबसाइट है वो बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है, 100% रिस्पॉन्सिव है, किसी भी तरह का कोई एरर यहाँ पे शो बिल्कुल नहीं कर रहा। उम्मीद करता हूँ दोनों क्रोम की एक्सटेंशन आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अब ये कौन सी एक्सटेंशन है आपके दिमाग में ज़रूर ये चल रहा होगा। सबसे पहले मैं आपको पहले वाली एक्सटेंशन का नाम भी बता देता हूँ और ये कहाँ से डाउनलोड करनी है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। आपने गूगल ओपन करना है, उधर लिखना है क्रोम वेब स्टोर। आप ये जो लिंक देख रहे हैं इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ जो सर्च का बटन देख रहे हैं आपने यहाँ पे लिखना है मेटा एसईओ इंस्पेक्टर। आप ये जो लिंक देख रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और ये फर्स्ट वाली क्रोम की एक्सटेंशन है। ऑलरेडी मैं इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ तो मेरे यहाँ पे रिमूव दिखा रहा है, आपके यहाँ पे ऐड टू क्रोम शो कर रहा होगा। तो ये है हमारी सबसे पहले क्रोम की एक्सटेंशन।
दूसरी एक्सटेंशन कौन सी है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। हमारी जो दूसरी एक्सटेंशन का नाम है उसका नाम है रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन टेस्टर। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और आप इसको भी यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। ऐसी बहुत सारी एक्सटेंशंस आती है, आने वाले टाइम में मैं आपको वो भी बताऊंगा, पर इस समय के लिए दो एक्सटेंशंस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई और यूज़ करते हैं या कोई और यूज़ करना चाहते हैं तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं सिर्फ आपको एक रास्ता दिखा देता हूँ, चलना ना चलना वो सब आपका डिसीजन होता है। आई होप फ्रेंड आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।